हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का To The Point के इंडिया ईयर बुक के सेशंस में। आज का हमारा चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हम इंडिया की Polity के बारे में या फिर इंडिया के पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे। हम जानने की कोशिश करेंगे एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेचर जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट पिलर्स हैं पूरे सिस्टम को चलने के लिए। खासकर ओवरऑल इंडिया की Polity जो है वो किस पर बेसिस है, किस तरीके के प्रोसीजर्स उसमें है और किस तरीके से इंडिया की Polity काम करती है, इन सभी चीज़ों के बारे में आज का हमारा चैप्टर। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें थोड़ा बहुत कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में जानने की कोशिश करनी चाहिए। देखिए, मैं आपको पूरा कॉन्स्टिट्यूशन तो नहीं बता सकता क्योंकि ये पूरा सब्जेक्ट ही अलग हो जाएगा। आप अपने Polity के प्रिपरेशन में पूरा कॉन्स्टिट्यूशन एंड गवर्नेंस पढ़ेंगे तो आप वहां पर देख सकते हैं। मैं आपको एक ओवरव्यू देना चाहूँगा। तो कॉन्स्टिट्यूशन में जो है वो चंद इंपॉर्टेंट प्रोविजंस दिए गए हैं। सबसे पहला जो है वो फंडामेंटल राइट्स हैं। हम सभी बेहतर जानते हैं कि हर नागरिक को चंद मौलिक अधिकार दिए जाते हैं जिसे हम फंडामेंटल राइट्स कहते हैं। दरअसल इसी फंडामेंटल राइट के बेसिस पर एक आदमी अपनी ज़िंदगी में क्वालिटी ऐड करता है। तो जाहिर सी बात है कि स्टेट जो होता है यानी कि सरकार जो होती है, गवर्नमेंट जो होती है, उसका काम ही है कि वो सर्विस प्रोवाइड करे सिटीजन्स को और वो सिटीजन्स की लाइफ में क्वालिटी प्रोवाइड करे। तो कॉन्स्टिट्यूशन में ही हमें चंद प्रोमिसेस दिए गए हैं कि किस तरीके से हमारे मौलिक आधारों को बचाया जाएगा, किस तरीके से हमारे मौलिक अधिकारों को जो है हमें देने की कोशिश की जाएगी। तो इसमें जो है फंडामेंटल राइट्स का एक सेपरेट सेक्शन हमें दिया जाता है। तो आइए इसके बारे में थोड़ा बहुत जानते हैं। The constitution offers all citizens individually and collectively some basic freedoms. Chand important freedoms दिए जाते हैं। These are guaranteed in the constitution in form of six broad categories of fundamental rights. छह अलग अलग कैटेगरीज में हमें फंडामेंटल राइट्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि right to equality, right to freedom, right against exploitation, right to religious freedom, cultural and educational rights और आखिर में राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। इन पूरे छह ब्रॉड कैटेगरीज को जो है हम फंडामेंटल राइट्स का एक पूरा चैप्टर कह सकते हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। These are justifiable in nature, यानी कि इनका उल्लंघन करने पर आप कोर्ट में जा सकते हैं, डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में भी आप जा सकते हैं और उन्हें जब कभी भी आपका फंडामेंटल राइट वायलेट होता है तो आप जो है रेमेडी क्लेम कर सकते हैं। Article 12 to 35 contained in part 3 of the Constitution deals with fundamental right. बहुत ही इंपॉर्टेंट है part 3 of the Indian Constitution जो कि पूरा फंडामेंटल राइट्स का चैप्टर डील करता है। और आज जब आप Polity की किताब पढ़ेंगे तो आप आर्टिकल 12 टू 35 इन डिटेल जो है आप वहां पर पढ़ेंगे कि कौन सा आर्टिकल कौन से फंडामेंटल राइट को इंश्योर करता है या फिर गारंटी देता है। दूसरा सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पार्ट हमें कॉन्स्टिट्यूशन का देखना है वो है फंडामेंटल ड्यूटीज, यानी कि मौलिक कर्तव्य। फंडामेंटल मौलिक अधिकार तो हमें दिए गए हैं, थोड़े बहुत फंडामेंटल ड्यूटीज भी हैं, मौलिक कर्तव्य हमारे हैं। Article 51A contained in Part 4A of the Constitution deals with fundamental duties. Part 4 दरअसल directive principles of state policy है, हम आगे इसके बारे में पढ़ेंगे। तो पार्ट 4A जो है वो फंडामेंटल ड्यूटीज है, पार्ट 3 जो है वो फंडामेंटल राइट्स हैं, याद रखिएगा। और सिर्फ एक ही आर्टिकल हमें दिया गया है, आर्टिकल 51A, और इसमें जो है हमें 11 अलग अलग फंडामेंटल ड्यूटीज दिए गए हैं, जैसा कि we shall uphold the sovereignty and unity of India, uh, we shall respect the national anthem, national flag, ये सभी जो है इन डिटेल वहां पर दिए गए हैं। दरअसल ये इंडिविजुअली जो था ये पहले ये चैप्टर नहीं था, इसे बाद में इंट्रोड्यूस किया गया है। Forty second constitutional amendment act 1976 Indira Gandhi ji की सरकार जब थी और स्वर्ण सिंह कमेटी की रिकमेंडेशंस पर इन पहले तो दस थे, बाद में अटल बिहारी वाजपेयी साहब ने इसे एक और इंक्लूड किया हुआ था, तो पूरे जो है वो ग्यारह फंडामेंटल ड्यूटीज हमें दिए गए हैं। तो ये पहले नहीं थे कॉन्स्टिट्यूशन में, बाद में ऐड किए गए हैं। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है directive principles of state policy. देखिए, हर स्टेट को चलने के लिए चाहिए कि उसकी सरकार सही हो और सरकार को चंद गाइडलाइंस देना बहुत जरूरी है, चंद इंस्ट्रक्शंस देना बहुत जरूरी है। तो उन्हीं इंस्ट्रक्शंस को, उन्हीं डायरेक्टिव्स को देने का काम जो है वो directive principles of state policy का चैप्टर करता है। यानी कि वो डायरेक्टिव्स या फिर वो इंस्ट्रक्शंस जो लॉ मेकर्स को, जो एग्जीक्यूटिव को ध्यान में रखने हैं जब कभी भी वो स्कीम्स और पॉलिसीज बनाते हैं। The constitution lays down certain directive principles of state policy which though not justifiable, याद रखिएगा कि ये जस्टिफाइबल नहीं है, यानी कि इनका उल्लंघन करने पर आप सरकार के खिलाफ जो है वो कोर्ट में पिटिशन नहीं डाल सकते। हालांकि फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन हो, वायलेट हो, तो आप डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं। फंडामेंटल ड्यूटीज भी जो है वो नॉन जस्टिसेबल है, इसका वायलेशन होने पर आप कोर्ट तक नहीं जा सकते। And they are fundamental in governance of the country. तो भारत को, एक देश को चलाने के लिए ये बहुत ही फंडामेंटल है, ये बहुत ही मौलिक है। तो इसके लिए चाहिए कि जो कोई भी लॉ मेकर्स हैं, जो कोई भी पॉलिसी मेकर्स हैं, वो इन इंस्ट्रक्शंस को ध्यान रखें। And it is the duty of state to apply these principles in law making. देखिए, ऐसा अगेन जो है directive principles of state policy हमें जब आप Polity पढ़ेंगे तो आप ध्यान से पढ़ेंगे कि तीन अलग अलग कैटेगरीज में रखे गए हैं, जैसा कि गांधीयन फिलोसफी, जैसा कि सोशलिस्टिक प्रिंसिपल्स पर, और तीसरा जो है वो लिबरल प्रिंसिपल्स पर रखे गए। तो अलग अलग प्रिंसिपल्स के तहत अलग अलग इंस्ट्रक्शंस दिए दिए गए हैं। जैसे कि गांधीयन प्रिंसिपल्स अगर आप कह लें तो organisation of Grama Panchayat article forty की जब हम बात करते हैं तो आज जब आप seventy third seventy fourth constitutional amendment act देखते हैं, म्यूनिसिपैलिटीज और जो ग्राम पंचायत का एस्टेब्लिशमेंट हुआ वो इसी आर्टिकल 40 के तहत दिया गया, और यही आर्टिकल 40 जो था वो directive principles of state policy का हिस्सा था। यानी कि सोशलिस्टिक प्रिंसिपल क्या होगा, आप सभी को जो है क्वालिटी देने की कोशिश करेंगे, एनवायरमेंट को बचाने की कोशिश करेंगे, सभी को एम्प्लॉयमेंट का अपॉर्चुनिटी दिया जाएगा। इस तरीके के चंद प्रिंसिपल जो है वो directive principles of state policy का हिस्सा है। They have been contained in part four from article 36 to 51 of the constitution. तो याद रखिएगा ये क्रोनोलॉजी बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि पहले पार्ट थ्री आता है फंडामेंटल राइट्स, उसके बाद पार्ट फोर आता है directive principles of state policy, और आखिर में जो है फंडामेंटल ड्यूटीज आते हैं जो कि पार्ट फोर ए का हिस्सा है। अगला जो हमारा इंपॉर्टेंट डिस्कशन है वो है यूनियन एग्जीक्यूटिव। देखिए, इसके पहले मैं आगे बढ़ूं, मॉडर्न डेमोक्रेसीज जो चलती हैं वो एक फ्रेंच स्कॉलर थे मॉन्टेस्क्यू जिनका नाम था, तो उन्होंने सेपरेशन ऑफ पावर्स की थ्योरी दी हुई थी। यानी कि स्टेट जो है वो तीन भागों में डिवाइड होता है, एक वो जो लेजिस्लेचर होते हैं जो लॉज बनाते हैं, दूसरे वो जो एग्जीक्यूटिव्स होते हैं जो बनाए हुए लॉज को एग्जीक्यूट करते हैं, तीसरे वो जिन्हें जुडिशरी कहा जाता है जो आर्बिट्रेरी नेचर के होते हैं, जो एडजुडिकेट करने के काम में आते हैं लॉज को, या फिर कोई जब इनजस्टिस होती है तो हम जुडिशरी के पास जाते हैं। तो ये तीन अलग अलग विंग्स हैं एक स्टेट के, या फिर तीन अलग अलग ऑर्गन्स हैं स्टेट के।
इन तीनों का सेपरेट होना बहुत जरूरी है, तभी एक डेमोक्रेसी चलेगा, क्योंकि लेजिस्लेचर एग्जीक्यूटिव के ऊपर एक चेक एंड बैलेंस का काम करता है और जुडिशरी जो है वो बोथ एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर के ऊपर चेक्स एंड बैलेंस का काम करता है। तो इस चैप्टर में हम यूनियन एग्जीक्यूटिव के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ेंगे। The Union Executive consists of the President, the Vice President, Council of Ministers with Prime Minister as the head to aid and advise the President. तो जो कि इंडिया एक रिपब्लिक है, हम एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव को जो है as a president as a prime minister choose करते हैं। हालांकि प्रेसिडेंट का इलेक्शन थोड़ा बहुत अलग होता है, प्राइम मिनिस्टर की तरह नहीं होता, डायरेक्टली इनडायरेक्टली होता है। तो प्रेसिडेंट के साथ जो है वाइस प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के साथ प्राइम मिनिस्टर और उनका असिस्ट करने के लिए चंद काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं। इन सभी को मिलाकर यूनियन एग्जीक्यूटिव कहा जाता है। तो प्राइम मिनिस्टर जो है वो दरअसल बहुत ही इंपॉर्टेंट पोजीशन है और वो अपने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के साथ प्रेसिडेंट को जो है वो एड और एडवाइस करते हैं। तो जो कोई भी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर दिया जाता है वो प्रेसिडेंट के नाम से ही उनके हैंड वारंट और सील के साथ ही दिया जाता है, लेकिन जो डिसीजन लिया जाता है वो प्राइम मिनिस्टर से लिया जाता है। इसीलिए प्राइम मिनिस्टर को डी फैक्टो लीडर और प्रेसिडेंट को डी ज्योर लीडर कहा जाता है। The President must be a citizen of India, not less than 35 years of age and qualified for election as a member of Lok Sabha. ये बेसिक क्वालिफिकेशंस हैं जो हमें कॉन्स्टिट्यूशन में डायरेक्टली दिए गए हैं। जाहिर सी बात है कि प्रेसिडेंट की बात है तो सिटीजन होना ही चाहिए। 35 इयर्स जो है मिनिमम चाहिए कि वो 35 इयर्स के हों ताकि वो प्रेसिडेंट बने जाए और लोकसभा की मेंबरशिप के लिए भी वो क्वालिफाई हुए हों। The Vice President is ex officio chairman of Rajya Sabha. वो राज्यसभा जो कि हमारा अपर हाउस है, हम आगे के स्लाइड्स में इसके बारे में पढ़ेंगे। लेजिस्लेचर का हिस्सा है राज्यसभा, तो राज्यसभा के एक्स ऑफिशियो चेयरमैन भी होते हैं। दरअसल राज्यसभा के स्पीकर की तरह भी वो काम करते हैं। And acts as president when the latter is unable to discharge his functions. जब कभी भी प्रेसिडेंट की आ, मौत हो जाती है या फिर वैकेंसी इमीडिएटली आ जाती है या फिर वो कोई मेडिकल लीव में है, तो वाइस प्रेसिडेंट जो है वो प्रेसिडेंट के पोजीशन पर थोड़े दिन के लिए एक्ट करते हैं। There is a council of ministers headed by prime minister, जो कि हम जनरल इलेक्शंस में हर पांच साल में एक बार जो है वो जनरल इलेक्शंस होते हैं। हम सभी अपने अपने कॉन्स्टिट्यूएंसीज के लिए जो है एमपीज मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स को चूज करते हैं, वो जो है इनडायरेक्टली जाकर प्राइम मिनिस्टीरियल कैंडिडेट को चूज करते हैं। तो इस तरीके से प्राइम मिनिस्टर एक बार अगर चूज हो तो प्रेसिडेंट जो है उन्हें अपॉइंट करते हैं एज अ प्राइम मिनिस्टर, और प्राइम मिनिस्टर के रिकमेंडेशन पर बाकी के पूरे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को प्रेसिडेंट ही अपॉइंट करते हैं। लेकिन प्रेसिडेंट जो है यहाँ पर अपने विल और विश के साथ काम नहीं कर सकते क्योंकि वो डायरेक्टली इलेक्ट नहीं होते प्राइम मिनिस्टर की तरह। To aid and advise the president in exercise of his functions. Indirectly ये कह रहे हैं कि जो प्रेसिडेंट होते हैं वो दरअसल नेम से एक लीडर होते हैं, लेकिन असली लीडरशिप जो है वो प्राइम मिनिस्टर की ही होती है। जो कोई भी या फिर जो कुछ भी प्राइम मिनिस्टर रिकमेंड करेंगे, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स रिकमेंड करेंगे, वही जो है प्रेसिडेंट करते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट जो पार्ट जैसे कि मैंने कहा वो लेजिस्लेचर है, जो लॉज बनाते हैं। हमने पहले एग्जीक्यूटिव के बारे में बात किया जो कि लॉज एग्जीक्यूट करते हैं, अब लॉ मेकर्स के बारे में। Legislature of the union which is called parliament. तो यूनियन का लेजिस्लेचर जो है वो पार्लियामेंट है, हम इसे सांसद भी कहते हैं इंडिया में। Consist of a president, two houses known as Council of States, Rajya Sabha and House of People that is Lok Sabha. तो प्रेसिडेंट जो है यहाँ पर भी लेजिस्लेचर का हिस्सा है, क्योंकि जो कोई भी बिल्स ये लोकसभा और राज्यसभा पास करते हैं मिलकर, वो तभी एक्ट बनेंगे जब प्रेसिडेंट जो है अपना असेंट उसे देते हैं, प्रेसिडेंट उस पर जब सिग्नेचर करते हैं तभी जो है वो एक्ट बनते हैं। तो इसीलिए प्रेसिडेंट जो है वो लेजिस्लेचर का भी हिस्सा है। तो प्रेसिडेंट, लोकसभा एंड राज्यसभा, और हमने ऑलरेडी देखा कि राज्यसभा के एक्स ऑफिशियो चेयरमैन वाइस प्रेसिडेंट है, तो यहाँ पर वाइस प्रेसिडेंट का भी मिलाना बहुत जरूरी है। तो president, vice president and both the houses they collectively constitute of the legislature. Of course prime minister और एमपीज जो बाकी जो कोई भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं वो सभी ऑलरेडी एमपीज की तरह इलेक्टेड हैं, लेजिस्लेचर से ही जो है हम एग्जीक्यूटिव को चुनते हैं। तो इस तरीके से इंडिया का सिस्टम जो है वो इंटरडिपेंडेंट है। प्योरली सेपरेशन तो हम फॉलो नहीं करते, हम थोड़ा बहुत इंटरडिपेंडेंट नेचर को फॉलो करते हैं। तो अपर हाउस जो है वो राज्यसभा है, लोअर हाउस जो है वो लोकसभा है। Each house has to meet within six months of its previous sitting. A joint sitting of two houses can be held in certain cases. तो छः महीने का टाइम फ्रेम जो है वो क्रॉस नहीं होना चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर जनवरी में मिलते हैं तो विद इन सिक्स मंथ्स उन्हें फिर से एक बार मिलना चाहिए। तो इस तरीके से छः महीने से ज़्यादा टाइम वो नहीं ले सकते। चाहिए कि वो आए नए नए लॉस वगैरह बनाए या फिर जो पुराने लॉस हैं उन्हें रिपील करके फिर से नए लॉस बना सकें। A joint sitting of two houses can be held. जब कभी भी डेडलॉक हो इन दोनों के बीच तो जॉइंट सिटिंग के लिए भी हमें एक प्रावधान दिया जाता है। तो भाई लेजिस्लेचर में मेंबरशिप लेने का क्वालिफिकेशन क्या है, हमें कॉन्स्टिट्यूशन में ही इसके बारे में थोड़ा बहुत दिया गया है। In order to be chosen as a member of parliament a person must be a citizen of India. देखिए ये सभी इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज के लिए सेम है, तो कॉन्स्टिट्यूशनल सिटीजन ऑफ इंडिया का होना बहुत जरूरी है। And not less than thirty years in case of Rajya Sabha and not less than twenty five years in case of Lok Sabha. तो राज्यसभा के एमपी की तरह सेलेक्ट होने के लिए चाहिए कि आप थर्टी ईयर्स हो, और लोकसभा के लेजिस्लेचर के लोकसभा के मेंबरशिप के लिए चाहिए कि आप twenty five years at least cross किए हुए हो। The leader of opposition in Rajya Sabha and Lok Sabha are accorded statutory recognition. तो प्राइम मिनिस्टर जो है वो जाहिर सी बात है कि लीडर ऑफ पोजीशन है, लीडर ऑफ पीपल है वहां पर, लेकिन लीडर ऑफ अपोजिशन भी होते हैं। वो सभी पार्टी के मेंबर जो हैं जो सरकार नहीं बना पाए या फिर जो अपोजिशन में है वो अपने एक लीडर को चुनते हैं और इसकी इन्हें भी जो है सैलरी वगैरह प्रोवाइड की जाती है। स्टैट्यूटरी रिकॉग्नाइजेशन इन्हें भी दिया गया है। There exist parliamentary committees which are of two kinds, that is standing committees and ad hoc committees. तो पार्लियामेंट जो कोई भी बिल्स वगैरह लाती है, जो कोई भी लेजिस्लेचर्स करती है, तो वो सभा के आगे जाने के पहले पार्लियामेंट्री कमिटीज होते हैं, वो डिटेली स्क्रूटनाइज करते हैं, या फिर सभा में आने के बाद भी पार्लियामेंट्री कमिटीज को रेफर किया जा सकता है एक डिटेल पढ़ने के लिए। चंद मेंबर्स की ग्रुप बनाई जाती है जो कि एक्सपर्टाइज होते हैं, तो वो in detail clause to clause जो है पूरे बिल को पढ़ते हैं। तो यहाँ पर दो टाइप के कमिटीज, स्टैंडिंग कमिटीज यानी कि परमानेंट कमिटीज जो हमेशा होती हैं, दूसरे जो है वो एडहॉक कमिटीज यानी कि चंद पर्पसेस के लिए बनाए जाते हैं और बाद उसके उन्हें अबॉलिश किया जाता है। The controller and auditor general of India is appointed by the president. तो हमारे पूरे अकाउंटिंग डिपार्टमेंट को मेंटेन करने के लिए, ऑडिट करने के लिए कितना एक्सपेंडिचर हो रहा है, यानी कि पूरे भारत सरकार में जहां कहीं पर भी जो कोई भी एक्सपेंडिचर हो रहा है, इनकम जो आ रहा है, उस सभी चीजों के बारे में देखने के लिए एक कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल की एक ऑफिस होती है। तो ये भी जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया अपॉइंट करते हैं।
The Attorney General of India and Solicitor Generals are appointed by the President of India. Attorney General of India दरअसल हाईएस्ट लॉ ऑफिसर बॉडी है। दरअसल ये भारत सरकार के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं सुप्रीम कोर्ट में और उन्हें असिस्ट करने के लिए there will be a number of solicitor generals. Attorney General सिर्फ एक होते हैं, सोलिसिटर जनरल्स अब जो सरकार जितनी चाहे उतने सोलिसिटर जनरल्स को अपॉइंट कर सकती है। In 2005, the government enacted the Disaster Management Act, which envisaged creation of a National Disaster Management Authority and a State Disaster Management Authority. जब कभी भी डिजास्टर्स वगैरह आते हैं, फ्लड्स या फिर जो कोई भी अलग, जैसे कि सुनामी हो, टाइफून हो, इस तरीके के जब अर्थक्वेक्स वगैरह हो, इस तरीके के जब प्रॉब्लम्स आते हैं, डिजास्टर्स आते हैं, तब ये दोनों authorities, National Disaster Management Authority national level और State Disaster Management Authority state level में बहुत ही एक्टिवली काम करते हैं। अगला इंपॉर्टेंट जो डिपार्टमेंट है वो है Department of Administrative Reforms and Public Grievances. दरअसल ये एक नोडल एजेंसी है भारत सरकार की फॉर एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स। एडमिनिस्ट्रेशन में किस तरीके से रिफॉर्म्स ला सकते हैं, चेंजेस ला सकते हैं, बेटर सर्विस जो है सिटीजन्स को दे सकते हैं, उसके बारे में पूरा डिपार्टमेंट डील करता है। As well as redressal of public grievances, जो कोई भी पब्लिक के कंप्लेंट्स हैं खासकर एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर, उनके कंप्लेंट्स को लेकर जो है उसे रिड्रेस करने की कोशिश की जाती है, उनके सजेशंस भी लिए जाते हैं relating to state and central government agencies. तो पूरी तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में ये डील करता है, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स के बारे में ये डिपार्टमेंट डील करता है। अगला जो इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन है वो है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, यानी कि जो हाई लेवल ब्यूरोक्रेसी को रिक्रूट करते हैं, जो आईएएस आईपीएस ऑफिसर्स को रिक्रूट करते हैं, वो agency. UPSC is responsible for conducting examination for appointment of, uh, for appointment to the higher civil services and civil post, including uh, recruitment to all India services. तीन ऑल इंडिया लेवल के सर्विसेज हमें देखने को मिलते हैं, एक इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस आईएएस, दूसरा इंडियन पुलिस सर्विस आईपीएस और तीसरा आईएफएस इंडियन फॉरेस्ट सर्विस। तो ये तीन जो है वो ऑल इंडिया लेवल के सर्विसेज हैं, बाकी जितने भी हैं वो सेंट्रल सर्विसेज के नीचे आप जो है उन्हें कैटेगराइज कर सकते हैं। The SSC Staff Selection Commission is responsible for making recruitment to subordinate staff such as assistants, stenographers, clerical cadre के लिए जो कोई भी भारत सरकार में सेंट्रल एम्प्लॉयमेंट जो कोई भी क्लरिकल कैडर के जॉब जो होते हैं वो एसएससी रिक्रूट करता है। The RTI Act 2005 Right to Information Act बहुत ही इंपॉर्टेंट है, gives us all the citizen the right to seek information held by any body established under the Constitution or by any other law etcetera. तो जो कोई भी स्टेट के डेफिनेशन में आता है, आर्टिकल 12 अगर आप पढ़ेंगे खासकर फंडामेंटल राइट्स के बारे में, तो वहां पर हमें डेफिनेशन दिया गया है कि स्टेट किसे कहते हैं। तो जाहिर सी बात है कि सरकार है, पब्लिक सेक्टर यूनिट्स हैं, उसके अलग अलग डिपार्टमेंट्स हैं, उसके अलग अलग विंग्स हैं। जो कोई भी गवर्नमेंट या फिर जो कोई भी स्टेट के डेफिनेशन में आता है, आप उस इंस्टीट्यूशन से इंफॉर्मेशन मांग सकते हैं, किसी भी तरीके का इंफॉर्मेशन मांग सकते हैं। अगर स्पेसिफिकली ये बताया गया है कि उस इंफॉर्मेशन के बारे में कंसील करना ज़रूरत है, जैसे कि हाई लेवल डिफेंस रिलेटेड कोई इंफॉर्मेशन है तो वो सिविलियंस को नहीं बताया जा सकता, हाई लेवल सिक्योरिटी का होता है। तो इस तरीके के इंफॉर्मेशन को छोड़कर बाकी कोई भी इंफॉर्मेशन, सरकार का एक्सपेंडिचर है, इनकम है, जो कोई भी चीज़ जो है आप जानना चाहते हैं through information right to information act आप उसे जान सकते हैं।
Article 343 subsection 1 of uh, Constitution provides that Hindi in Devanagari script shall be official language of the union. तो हिंदी जो है वो हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज है, नेशनल लैंग्वेज नहीं। इंडिया की कोई भी नेशनल लैंग्वेज नहीं है। हालांकि नॉर्थ साइड में बहुत ही लॉबिंग, बहुत ही डिमांड चल रहा है हिंदी को as a national language announce करने के लिए, लेकिन सदर्न जितने भी स्टेट्स हैं वो इसे अपोज हैं क्योंकि वो खुद अपने रीजनल लैंग्वेजेस को बहुत ही चाहते हैं। तो इसीलिए हिंदी जो है वो ऑफिशियल लैंग्वेज है अलॉन्ग विद इंग्लिश। तो इन देवनागरी स्क्रिप्ट जैसे कि हम हिंदी को जानते हैं। Article 343 subsection 2 also provides for continuing the use of English in official work of the union for a period of 15 years. Initially जब कॉन्स्टिट्यूशन को नया नया लिखा गया था तो 15 साल के लिए इंग्लिश के लिए भी जो है एक प्रावधान रखा गया था, लेकिन बाद में article 343 subsection 3 allowed to continue its usage even after January 25 1965। तो बाद में भी, इसके बाद में 15 साल के बाद में भी जो है अभी इंग्लिश को as an official language continue किया गया। तो एज ऑफ नाउ हिंदी और इंग्लिश दोनों जो है वो ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं इंडिया के। The provision for setting up of inter-state council is mentioned in Article 263 of the Constitution. अब आप सभी जानते हैं कि 28 स्टेट्स हैं और 9 यूनियन टेरिटरीज हैं, तो इन सभी के बीच कोऑर्डिनेशन होना बहुत जरूरी है, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का होना बहुत जरूरी है। तो चाहिए कि हम एक प्लेटफॉर्म बनाएं ताकि पूरे स्टेट्स के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, मुख्यमंत्री हो, वहाँ के होम मिनिस्टर्स हो, या फिर जो कोई भी स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वहाँ पर आ सकें, एक अच्छा खासा डायलॉग रख सकें और अपनी डिमांड्स, अपनी बातों को सेंट्रल गवर्नमेंट को सुना सकें। तो इसीलिए इंटर स्टेट काउंसिल जो है एस्टेब्लिश की गई थी। ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है लेकिन नॉन परमानेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। In pursuance of the recommendation by Sarkaria commission, याद रखिएगा कि इंटर स्टेट काउंसिल का एस्टेब्लिशमेंट सरकारिया कमीशन के रिकमेंडेशन पर ही हुआ है, जो कि 1990 में इसे एस्टेब्लिश किया गया था। In order to look about centre state relation, centre और जो बाकी के स्टेट्स हैं उसके बीच के रिलेशन हेल्थी होने के लिए, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को बढ़ाने के लिए इंटर स्टेट काउंसिल का एस्टेब्लिशमेंट किया गया। The prime minister is the chairman of the council. जाहिर सी बात है कि प्राइम मिनिस्टर हेड हैं कंट्री के, तो इंटर स्टेट काउंसिल को भी वही हेड करेंगे। There are 5 zonal councils: North Zonal Council, Central Zonal Council, Eastern Zonal Council, Western Zonal Council, Southern Zonal Council were set up by Part 3 of the State Reorganization Act 1956 with objective of bringing out national integration. तो सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट भी इसे कहा जाता है। जब फजल अली कमेटी ने 1956 में जो है अपने रिकमेंडेशंस दिए थे स्टेट को रीऑर्गेनाइजेशन करने के लिए, तो पूरे स्टेट्स जो है वो तभी रीऑर्गेनाइज किए गए थे। तो इसके तहत ये सभी जो है 5 जोनल काउंसिल्स रखे गए थे और बाद में भी एक additional north eastern zonal council भी एस्टेब्लिश किया गया था। The Union Home Minister is the chairman of all zonal councils. तो apart from inter state council there are different zonal councils के हर जोन के अपने अपने रिकमेंडेशंस होते हैं, अपने अपने डिमांड्स होते हैं, तो वहां पर भी हमें जोनल लेवल इसे इंपॉर्टेंस देना बहुत जरूरी है। तो वहां पर यूनियन मिनिस्टर जो है वो जोनल काउंसिल को हेड करते हैं।
The states and the union territories, थोड़ा बहुत हम ब्रीफली पूरे स्टेट्स के बारे में और यूनियन टेरिटरीज के बारे में पढ़ेंगे। हालांकि पूरे तीन चैप्टर्स जो हैं आगे आप देखेंगे, हम इन डिटेल हर स्टेट के बारे में डिस्कस करेंगे, तो फिलहाल के लिए एक ओवरव्यू बता देते हैं। India comprises of 28 states and 8 union territories. और रिसेंटली आर्टिकल 370 के अबॉलिश होने के बाद कश्मीर का जो स्पेशल स्टेटस था उसे स्क्रैप किया गया। तो बाद इसके as of now when we speak there are 28 states and 8 union territories. मैं माफी चाहता हूँ, पिछले स्लाइड में मैंने 9 यूनियन टेरिटरीज कहा था, लेकिन नहीं, वो सिर्फ 8 यूनियन टेरिटरीज है। इन सभी के बारे में हम इन डिटेल आगे के चैप्टर्स में बात करेंगे। Executive power of the state is vested in the governor. जिस तरीके से प्रेसिडेंट जो है वो कंट्री के डीजी और हेड होते हैं, उसी तरीके से स्टेट के डीजी और हेड गवर्नर होते हैं। और इन गवर्नर को असिस्ट करने के लिए चीफ मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, हूबहू जैसा सेंट्रल में हमने यूनियन और एग्जीक्यूटिव के बारे में बात किया, हूबहू उसी का रेप्लिका हमें स्टेट्स में भी देखने को मिलता है। स्टेट्स यानी कि provincial units. The council of ministers with chief minister as head aides and advisers governor. तो यहाँ पर भी चीफ मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है वो डायरेक्टली इलेक्ट किए जाते हैं। गवर्नर जो है दरअसल उनका इलेक्शन नहीं होता, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उन्हें अपॉइंट करती है, प्रेसिडेंट जो है उन्हें अपॉइंट करते हैं। For every state there is a legislature which consist of governor, one house और two houses as the case में भी। यहाँ पर भी जो है बाइकैमरलिज्म हो सकता है, यानी कि अपर हाउस, लोअर हाउस, विधानसभा, विधान परिषद रख सकते हैं। अगर नहीं तो सिर्फ विधानसभा काफी है। तो यहाँ पर भी गवर्नर और इन दोनों हाउसेस को मिलाकर स्टेट लेजिस्लेचर बनता है। Further, union territories are administered by the president acting to such extent as he thinks fit through an administrator appointed by him. Union territories जो है वो डायरेक्टली सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल में ही आते हैं, डायरेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट ही उन्हें रूल करता है। तो वहां पर भी प्रेसिडेंट जो है एक एडमिनिस्ट्रेटर या फिर लेफ्टिनेंट गवर्नर को वहां पर अपॉइंट करते हैं, जो on behalf of him, on behalf of central government वो गवर्न करते हैं उस यूनियन टेरिटरी को। लोकल गवर्नमेंट्स के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी करते हैं, क्योंकि इंडिया में there are 3 tiers of government. पहला तो सेंट्रल लेवल, जब जैसे कि हमने देखा पार्लियामेंट है, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव वगैरह है। दूसरा जो है स्टेट लेवल पर हमने इसे स्टेट लेवल के एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेचर के बारे में देखा। और तीसरा जो है वो लोकल लेवल यानी कि म्युनिसिपैलिटीज और पंचायती राज। तो थोड़ा बहुत इनके बारे में भी जानते हैं। सबसे पहले जो है वो है म्युनिसिपैलिटीज, यानी कि अर्बन लेवल में जो है हमें ये लोकल गवर्नमेंट देखने को मिलता है। To provide for common framework for urban local bodies, parliament enacted the constitution 74th amendment act 1992 known as Nagarpalika act relating to municipalities in 1992। तो म्युनिसिपल काउंसिल्स, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, जो कोई भी बॉडी जो होती है अर्बन लेवल, टाउन लेवल में जो बॉडी होती है वहां पर भी इलेक्शंस वगैरह होते हैं। वहां पर भी आप वार्ड मेंबर्स देख सकते हैं, कॉर्पोरेटर्स देख सकते हैं। वहां पर भी म्युनिसिपल के चेयरमैन को इलेक्ट किया जाता है या फिर म्युनिसिपल के मेयर को इलेक्ट किया जाता है। तो इस तरीके से म्युनिसिपैलिटी लेवल यानी कि अर्बन लेवल पर भी हमें डेमोक्रेसी देखने को मिलती है इंडिया में। तीसरा जो है वो है पंचायत यानी कि ग्राम level, village level. A new part, part 9 relating to the panchayats was inserted in the constitution to provide for Grama Sabha in a village or group of villages and constitution of panchayats at the village and other levels With seventy third constitutional amendment act of 1992। तो याद रखिएगा कि दोनों अमेंडमेंट्स बहुत ज़रूरी हैं। आप इन डिटेल्ड इन सभी के बारे में Polity के सब्जेक्ट में पढ़ेंगे। तो लोकल लेवल में भी ग्राम सभा, ग्राम पर सरपंच को जो हम इलेक्ट वगैरह करते हैं, इन सभी के बारे में भी इन पंचायत के चैप्टर में बताया गया है। तो थ्री टायर गवर्नमेंट जो है इंडिया में चलती है, एक तो सेंट्रल लेवल, दूसरा स्टेट लेवल और तीसरा अर्बन लोकल बॉडीज और panchayats. Election commission of India, तो इन सभी चीज़ों के बारे में ऑफ कोर्स हमने देखा कि एग्जीक्यूटिव है, लेजिस्लेचर है, पंचायत हमने देखा, अर्बन बॉडीज हमने देखा, लेकिन इन सभी को जो है इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स वहां पर जाते हैं। तो इन रिप्रेजेंटेटिव्स को इलेक्ट करना जो है वो हम ही करते हैं। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज यानी कि 18 साल के ऊपर जो कोई भी है वो एज अ वोटर रजिस्टर हो सकते हैं, जाकर अपना मतदान जो है वो दे सकते हैं, अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुन सकते हैं। लेकिन ये इलेक्शन का पूरा प्रोसेस जो है वो बहुत ही पावरफुल कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी करती है, जिसे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कहा जाता है। It was constituted in 1950. Uh, it is a permanent independent constitutional body responsible for conduct of elections to parliament and legislatures of the state and the union territories and elections to office of president, vice president held under the constitution. तो यहाँ पर भी दो आपको देखने को मिलेंगे, एक तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो कि सेंट्रल लेवल पर काम करता है, ये इलेक्शंस चलाता है वाइस प्रेसिडेंट के लिए, प्रेसिडेंट के लिए, अगेन पार्लियामेंट के लिए यानी कि जो एमपीज हम इलेक्ट करते हैं, और स्टेट लेवल यानी कि जो एमएलएस जो हम चूज करते हैं उनके लिए। लेकिन जो पंचायत के लिए और म्युनिसिपैलिटीज के लिए जो इलेक्शन चलते हैं वो स्टेट इलेक्शन कमीशन जो है वो चलाता है। तो these are two important constitutional bodies which are responsible for the better working of Indian democracy. ये थी चंद बातें आपको जाननी थी इंडियन Polity के बारे में। मैंने आपको एक ओवरव्यू बताया है। अगेन मैं जैसा कि कहूंगा कि आप इन डिटेल इन सभी के बारे में Polity के सब्जेक्ट में पढ़ेंगे। Thank you for watching my video.